आप सभी साथियों का स्वागत है एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि परिषदीय विद्यालय में 2024-25 का सत्र गठन है, इसमें हम Prerna Portal से किसी भी बच्चे को किस तरीके से डिलीट कर सकते हैं, अपने विद्यालय में पढ़ रहे बच्चे को दूसरे विद्यालय के किस तरीके से हम ट्रांसफर कर सकते हैं, या फिर दूसरे विद्यालय से किस तरीके से अपने विद्यालय में हम ट्रांसफर कर सकते हैं। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं कि किस तरीके से हम बच्चों को डिलीट करेंगे, ट्रांसफर करेंगे या फिर वेरीफाई करेंगे। निवेदन है, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप के क्रोम ब्राउजर में आ जाएंगे और यहाँ से मिशन प्रेरणा को सर्च कर लेंगे। जैसे ही मिशन प्रेरणा को आप सर्च करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ mission Prerna department of basic education पर आप क्लिक करते हैं और इसके बाद हम लोग देखेंगे कि हमारे सामने एक नया इंटरफेस इस तरीके का ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ से फैमिली आईडी, एक परिवार एक पहचान लिखा हुआ एक पॉपअप बॉक्स खुलेगा, इसे आपको यहाँ पर क्लोज कर देना है। इसके बाद आप यहाँ से बैंक अपलोड डाटा पर चले जाएंगे। बैंक अपलोड डाटा पर आप जाने के बाद टीचर्स लॉगिन पे जाएंगे। टीचर्स लॉगिन पे जाने के बाद आप न्यू रजिस्ट्रेशन 2024-25 सेलेक्ट करेंगे। अपना मोबाइल नंबर डाल करके आप उसे वेरीफाई करेंगे, देन ओटीपी डाल करके आप लॉगिन हो जाएंगे। तो आइए इस प्रक्रिया को हम करके सीधे लॉगिन होकर के आपको दिखाते हैं और आगे बताते हैं कि किस तरीके से प्रक्रिया को हम संपादित करने वाले हैं। अब आप अपने विद्यालय के Prerna Portal पर लॉगिन हो चुके हैं। सबसे पहले आप देखेंगे तो आपके सामने इस तरीके से विद्यालय का ओवरऑल डिटेल दिखेगा, विद्यालय का नाम, यूडाइस कोड और यह सारी चीजें दिखेंगी, इसे आप जानते हैं, आप चेक कर लेंगे। इसके बाद नीचे आप देखेंगे तो अब आपके सामने आपके विद्यालय के सारे बच्चों की लिस्ट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप इस पेज को थोड़ा सा राइट साइड में स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा, छात्र छात्रा को वेरीफाई करें, TC Generate ऑब्लिक डिलीट करें, एडिट क्लास, अगर बच्चे का क्लास गलत है तो आप उसे यहाँ से एडिट करके सही कर सकते हैं। एडिट एसआर नंबर, अगर उस बच्चे का एसआर नंबर गलत है तो उसे आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं। Mark as C W S N, अगर वह बच्चा हमारा C W S N category का है अर्थात दिव्यांग बच्चा है तो आप उसे यहाँ से सेलेक्ट करके समर्थ ऐप पर सीधे यहीं से इसे पंजीकृत कर सकते हैं। हम यहाँ से छात्र छात्रा verify, TC generate oblique delete student, इन दो विषयों पर बात करने वाले हैं। सबसे पहले हमारा छात्र छात्रा वेरीफाई करने वाला ऑप्शन है। जैसे ही इस ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे यह बच्चा हमारा जो है सीधे वेरीफाई हो जाएगा। लेकिन किसी भी बच्चे को छात्र छात्रा जो भी हमारा यहाँ वेरीफाई कर रहे हैं उसको वेरीफाई करने से पहले आप यह सुनिश्चित कर लीजिएगा कि यह बच्चा इस बार आपके विद्यालय में पढ़ रहा है या नहीं, उसकी कक्षा सही है, उसका एसआर नंबर सही है, वह सी डब्ल्यू एस एन तो नहीं है। यह सारी चीजें आप चेक कर लीजिएगा। अगर सारी चीजें आपको सही लग रही हैं तब आप यहाँ से छात्र छात्रा वेरीफाई करें। सीधे आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, यह छात्र आपके उस अमुक कक्षा के लिए वेरीफाई हो जाएगा जिस कक्षा के लिए आपने अभी उसे वेरीफाई किया है। इसके बाद जो महत्वपूर्ण विषय हमारा यहाँ पर है, TC generate oblique student delete. पहले यहाँ पर केवल रेड कलर में हाईलाइटेड एक ऑप्शन दिखता था delete student, बट अब हमारे सामने यहाँ पर दिख रहा है TC generate oblique delete student, अर्थात स्पष्ट है कि अब हम किसी भी बच्चे को बिना TC Generate किए हुए डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो अगर हम किसी भी बच्चे को डिलीट करना चाह रहे हैं Prerna Portal से, उसका कुछ भी कारण हो, तो हमें यहाँ से TC generate oblique delete student option पर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने स्टूडेंट नेम में उस बच्चे का नाम दिखेगा, स्टूडेंट यूनिक कोड जो होता है वह दिखेगा, स्टूडेंट क्लास दिखेगा, जिस भी क्लास का वह बच्चा होगा। इसके बाद रीजन, रीजन पर आप जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने यहाँ से पूरी लिस्ट ओपन हो जाएगी। पहला ऑप्शन है डुप्लीकेट पंजीकरण। अगर उस बच्चे का डुप्लीकेट पंजीकरण है, आप इस वजह से उसको डिलीट करना चाहते हैं, कक्षोन्नति हो गई है, अपने घर के कार्यों में लगा रह रहा है, गरीबी है, कचरा बिनना है, या फिर गैराज फैक्ट्री में काम करता है, ईंट भट्टों पर काम करता है, पलायन हो गया है, आकस्मिक निधन हो गया, गंभीर दिव्यांगता है, परिवार घुमंतु होने के कारण नहीं आ रहा है, अस्वस्थ होने के कारण नहीं आ रहा है, या फिर TC Generate. तो इसमें आपके विद्यालय में जिस बच्चे को आप यहाँ से TC Generate कर रहे हैं या फिर डिलीट कर रहे हैं, उस बच्चे का जो यहाँ से उचित कारण होगा उस कारण को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपको कोई कारण ना समझ में आ रहा हो तो आप सिंपली यहाँ से TC Generate पर भी क्लिक करके टी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद कमेंट में आपको लिखना होगा, अगर आप उस बच्चे का, जैसे सपोज करिए कि कोई कक्षा पाँच का बच्चा है, वह पास आउट हो चुका है, तो आप यहाँ पर पास आउट लिख देंगे। TC नंबर यहाँ पर आपको देना है और TC डेट देना है। अब TC नंबर और TC डेट में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, तो TC नंबर में हम आपको बता दें कि जब हम अपने विद्यालय की TC बुक से किसी भी बच्चे की TC काटते हैं तो TC काटते समय हम देखेंगे तो ऊपर हमारे उस बुक का जो पेज संख्या होता है उसका एक TC नंबर अलॉट हो जाता है, ऊपर एक TC नंबर लिखा हुआ होता है, उस TC नंबर को हमें यहाँ पर डालना है। जैसे मान लीजिए कि हमने जो है सौ पेज की एक TC बुक खरीदी थी, उसमें से पचपन नंबर का जो TC पेज है उसे हम किसी बच्चे के लिए काट रहे हैं, तो ऊपर देखेंगे तो आपके सामने TC नंबर पेज का जो ऊपर होगा वो रेड कलर में या फिर ब्लू कलर में हाईलाइटेड लिखा हुआ होगा। अगर नहीं लिखा हुआ है तो आप पेन से भी वन टू थ्री फोर फाइव इस तरीके से जो है अपने पेज की नंबरिंग कर लेंगे, वही आपका TC नंबर हो जाएगा। तो एक एग्जांपल के तौर पर हमने बताया कि अगर आपका पचपन नंबर का पेज हो रहा है तो TC नंबर पचपन आप वहाँ उस TC बुक से काट रहे हैं तो उसे आप यहाँ पर TC नंबर पर लिख देंगे। अगर इसके अलावा आपके TC बुक में कोई नंबरिंग ऑलरेडी लिखी हुई है तो उस नंबर को भी आप यहाँ से यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद TC डेट है, TC डेट जिस डेट में आपने उस बच्चे की TC काटी है वह TC डेट आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी होगा। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर लास्ट ऑप्शन जो है अपलोड TC सर्टिफिकेट, जो हमने उस बच्चे का TC सर्टिफिकेट बनाया हुआ है उसे यहाँ पर अपलोड भी करना है। उसे हम सीधे एक सिंपल फोटो के रूप में भी, इमेज के रूप में भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, या फिर हम उसका पीडीएफ बना करके भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो जिस भी बच्चे का आप TC काट रहे हैं उसकी एक मोबाइल फोन से फोटो साफ खींच लीजिएगा, उसके बाद चाहे तो उस फोटो को सीधे अपलोड कर दीजिएगा या फिर पीडीएफ फॉर्म में उसे कन्वर्ट करने के बाद आप यहाँ पर कर दीजिएगा। तो आप यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप चूज फाइल पर क्लिक करेंगे तो आपके कंप्यूटर, लैपटॉप या फिर मोबाइल में जहां पर भी वह फाइल स्टोर होगी वह लोकेशन दिखने लगेगी।
वहां से आप उस फाइल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपलोड कर देंगे। जैसे ही अपलोड आप करेंगे यह सारी एंट्री आप फिल कर लेंगे। इसके बाद आपके सामने नीचे यहाँ पर सेव ऑप्शन है, जैसे ही आप सेव ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस बच्चे की TC Generate हो जाएगी। यह बच्चा आपके Prerna Portal से डिलीट हो जाएगा। आपके सामने इस तरीके से सक्सेसफुली TC Generate का एक पॉपअप बॉक्स खुल करके आ जाएगा और यह बच्चा आपके Prerna Portal से डिलीट हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने आपको बताया कि हम किसी भी बच्चे को किस तरीके से वेरीफाई करते हैं, किस तरीके से किसी भी बच्चे को हम डिलीट या फिर उसकी TC को जनरेट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक समूहों में शेयर करने का प्रयास करिएगा, जिससे हमारे बहुत सारे शिक्षक साथी इस जानकारी से लाभान्वित हो सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।